अब महादेव सभी को आप सभी का स्वागत करता हूं एक और वीडियो में तो मेरे पास है आज मैक्स जलिए गाड़ि को दिखाता है तो पहले फ्रण्ड से सुरू करते हैं फ्रण्ड में आपको दिखाते हैं पूरी गाड़ि मतलब कैसे डाला बनती है और कितना लोकार लगता है देखिए फ्रंड में और के विसां करते bon के ऊपर केविन मनता है जो मतलब original केविन होती है उसके ऊपर और दूसरा ये वाला बाकि इसके ऊपर हम देखिए तो बहुत बारीकि से उन्होंने design किया है यह रौड जो है यह मेरे में नहीं लगा था क्योंकि ये जो रॉड लगवाते है इससे बहुत मजबूत होता है और नीचे जो है वो फूल वूल लगा देते हैं फूल लगाने का एक वो होता है कि जब पेंट होगा मैं दिखाऊंगा आपको वो खिल के आगए ये सारी जो डिजाइने काट-काट के लगाई गई है फूल और पते जैसी चीजे हैं ये बहुत खिल के आती है गाडियों पे और वो देखने में बहुत खुबसूरत लगता है जिसकी वज़ज़ से ये लगाया गया है बाकी बहुत वो नहीं है ये चादर जो है अब कितने mm के डाली गई है मुझे नहीं पता है क्योंकि वो बाड़ी वाले मिस्तरी बताएं कि कितने mm के बनाई गई है और ये रॉड जो है वो बहुत जरूरी होता है ताकि तूटे ना फूल के डिजाइन जो है वो अच्छी है चोकि मेरे गाड़ी में लगा था और बहुत सारा मेरा तूट के निकल गया है और फिर मैं जब कराऊंगा तो आपको दिखाई दूँगा तो ओर ओर ओल इस साइड की डाला जो है ऐसी एकड़म बनाई गई है मजबूत यह रोड डालना बहुत ज़रूरी है नहीं तो जहां पर मैं हाथ रखाऊंगा वहां से तूड जाता है ठीक है और क्या बोलते हैं कि इसके अंदर पुट्टी भरवा दे है जबी भी आप वो करवाएं डाला बनवाएं इसके अंदर 1500-200 की पुट्टी आती है वो भरवा दे ताकि आपको जो है आगे चलके दिक्कत ना खरे और फ्रंट में इन्होंने ऐसा कुछ लिखवाने के लिए बनवाया हुआ है केबिन के उपर यह जो लोखन लगा है उस पर आप कुछ भी लिखवा सकते हैं तो अननिसेसरी कुछ चीजें इसमें मुझे लग रही है जो कि इतना लोहा डलवाने का मतलब नहीं है डाले में इतना लोहा डलवा के कोई ज़रूरी नहीं है केबिन जो है यह मजबूत है इस केबिन से यह होगा कि जब आपकी गाड़ी कभी पल्टी मारेगी ना तो आपका डाला जो है वो बहुत कम नुकसान होगा ठीक है क्योंकि यह बहुत एक हद तक आपका जो है वो लोड सही लेता है खुँद केबिन नई तो आपका जो ओरिजिनल नीचे वाला बैठने वाला केबिन है वो तूड जाता है और यह बंपर जो है यह bumper लगा है इससे पीछे कोई ठुकेगा तो अंदर जाएगा नी और भी क्या क्या चीज़ें वो भी आपको दिखा देता हूं यह जो है वो stopper है stopper मतलब कि जो पीछे मिटी फेकता है वो मिटी जो है वो नहीं फेकता है रुख जाता है और बाकी जो है अंदर क्या बुलते लोग जो है मतलब मिनिमम लोग जो है वो ओवर्लोड करते ही करते हैं तो जिससे दिकत होती है बाकी अगर हम डाले के अंदर की बात करें यह एक हैंडल लगता है और अंदर चलके हम आपको डाला दिखा है तो डाले में देखिए इनोंने पूरा चद्दर मरवा दिया है तो भाई सबकी अपनी पसंद है उनन डलवाया है और ये सारी चीजे जो है वो पट्टी लगाई गई है डेडड़ सूत की पट्टियां लगाई गई है ताकि डाला मजबूत रहे और अगर अगर डाले की बात करें पूरा तो ये देखें पीछे से कुछ ऐसा डाला जु कि नीचे जो है ये स्टेपनी र Red बंपर बनवा लेना चीए गाड़ी कहीं लडती है बंपर वैसे चलान है बनवाना कुछ भी नहीं चाहिए बनवाना चाहिए तो ये सारी चीजें हैं जो आपको करवा लेनी चीए तो भइल फाइनल जो है पेंट के बाद गाड़ी ऐसी दिखरी है देखिए क्या मस्त लग रही है लेकिन ये गाड़ी उन्हीं के यहां बनी है सेम गाड़ी है फरक इतना है कि यह 17 कुंटल है वो 13 कुंटल थी बाड़ी एकदम सेम है कुछ फरक नहीं है इसमें सिर्फ और सिर्फ फरक है तो बीच में जो डाले के अंदर उन्होंने चदर मरवाया था वो चदर इस गाड़ी में नहीं मारा हुआ है बस और कुछ भी फरक नहीं है इस गाड़ी के अंदर पूरा डाला आप देख सकते हैं बनवाक एकदम पेंटिंग के बाद गाड़ी कितना खिल के आ रही है कितनी अच्छी लग रही है कोई भी चेंजेज नहीं है थोड़े से भी चेंजेज नहीं है एकदम डिट्टो सेम डाला बना है बस अंदर का जो आपको बताया वही एक चीज़ चेंज है बाकी कुछ चेंज नहीं है पीछे से आप देख सकते हैं पेंट वेंट मार्क एकदम फूल पत्ती एकदम बना तो तो पीछे से गाड़ी जो है ओर एक दम खिल के आती है तो यह था पूरा भाई तो गुरू मैं जो है वह हो गए घर और यह वीडियो दो-तीन दिन बात सूठ कर करा हूं कि क्युक्ति उस दिन गाड़ी बढ़ी बनेवा same day paint गाड़ी होती नहीं है फिर मैं दो दिन बाहर था और वो गाड़ी जो है वह गई paint होई तो पता नहीं चला तो same जो एज जो गाड़ी आपने देखी वह same उसी जगह पे सेंसे सब कुछ था अलग कुछ था अजयला है फिर बनाने वाले होते पस यह होता है कि लोहा किसी में कम डाला जाता है किसी में ज्यादा पहले मैंने बिनापेंट वाली गाड़ी शूट की उसमें जोस्में लोहा काफी ज्यादा इछले वीडियो में ही आपको बता दिया था ठीक है तो यह सारी चीजे थी तो देखो बॉड़ी बनाने में आपके उपर डिपेंड करता है आप कैसी बॉड़ी बनवाना चाहते हैं मतलब कम ज्यादा लोखन डालके या किस चीज में चलाना है उस हिसाब से बॉड़ी बनती सब्सक्राइब करेंगे अगर वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लिए ताकि आप तक हरो जैसी वीडियो पहुस्ती रहे मैं मिलता हूं किसी वार वीडियो में तब तक आप से अपना ख्याल रखें स्वस्त्रे मस्त्रे वीडियो देखने के लिए बहुत धन्यवा कर दो